नोकिया एक जमाने से नोकिया इतना जादा राज किया कि जैसे मानों की एक सपना था आज कल नोकिया की स्मार्ट फोन से काफ़ी जादा एक्सपेटेशन हम में से काफ़ी सारे लोग लगाती होंगे चाहते होंगी कि नोकिया फिर से एक बार ऐसे कमब्या करे कि नोकिया फिर कि लोग सही प्राइस के साथ सही समय पर स्मार्टफोन लांच नहीं कर पारें खैर कॉंप्टेशन की बाद तो इनकी उपर शोड़ करनों कि एक लाइट स्मार्टफोन जल्दी लांच करने वाला है देखो आज कल सब जगह पे बारत के अंदर 5G स्लोली स्लोली रोल आउट हो में 1 प्राइशन के स्मार्टफोन में कुन सा प्रेसेसर होगा नगी स्मार्टफोन के अंदर 5G सपोटिड एक समार्टफोन के में खासबाति इसकी कैमरा कॉल्टी बैक साड में एक पॉप अप विंडूस जाए सा एक कैमरा आपको देखने के लिए मिलेगा जो जो दिखने में फ्लैट तो रहेगा ही जैसे आप जूम इन करोगी लिटरली एक DSLR जाए से लाइन्स बाहर आएगा और जिसकी में प्राइमरी कैमरा क्वा क्या एक 5G स्मार्टफोन लांच करेगा तो सबसे पहले पर्चेस करने वालों में से मैं भी एक शायद हो सकता हूं पर हाँ प्राइस भी काफी जादा मैटर रहता है यूजली अब स्क्रीन के ओपर देख पार होंगी काफी बड़ा एक स्क्रीन होने वाल है यानि कि मैं एक स्मार्टफोन की ओर देख क्योंकि तो काफी अच्छी बैटर फार्फोन में आप एक्सपेट कर सकती हों क्योंकि काफी बल्की साही स्मार्टफोन आपको देखने में लगेगा उतना ही काफी दिन चने वाला स्मार्टफोन भी यह होगा लगातार 3-4 डेज नॉन स्टाप बैटरी फ़ॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉफॉ लगबग मान लो की चार विरेंट तो ये स्मार्टफोन के अंदर आने वाले है कुछ नोकिया की बड़ा दिल हो गया तो और भी काफे सारे विरेंट मिल सकता है खैर मेरे अबी प्राइज जो भी है मैं तो आप लोगों को बता दिया